Friends JSSC Jharkhand staff selection commission Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की ओर से जो वैज्ञानिक सहायक प्रतियोगिता परीक्षा हुआ था 2021 वाला, उसका जो है answer key और की challenge जो है उसको जारी कर दिया गया है। तो जितने भी कैंडिडेट्स हैं जो कि एग्ज़ाम लिख चुके हैं वो ऑफिशियल वेबसाइट में जा कर के इसको देख सकते हैं और अपना जो है answer key को मिला सकते हैं। साथ ही साथ में जो challenge करना है उसको भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है challenge किस प्रकार से करना है उसके बारे में मैं यहाँ पे एक एक करके बताता हूँ कि कैसे क्या करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं प्रोसीड्योर फॉर Representation ये है किस प्रकार से करना है, इसको मैं एक एक करके बताता हूँ। तो आप लोग यहाँ पे लास्ट वीडियो को जरूर से जरूर देखिए। तो देखिए यहाँ पे है सबसे पहले आप लोगों को जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे जाना है और उसके बाद में सारी चीज़ों को जो है जिस प्रकार से मांगा जाएगा उस प्रकार से डाल करके ओपन कर लेना है। और यहाँ पे देखिए अब उसके बाद candidates need to log in with their application number, date of birth and selecting the paper they want to review. Candidates can select one paper at a time. A logging log in for selecting second paper they need to log out and log in again. देखिए यहाँ पे साफ साफ कहना है इनका कि आप जो है सबसे पहले application number, date of birth के साथ में लॉगिन कीजिए और उसमें जो है किस पेपर में आप लोगों को करना है उस पेपर को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में है यहाँ पर कि एक बार में एक ही पेपर को आप सिलेक्ट कर सकते हैं और दूसरा पेपर के लिए आप लोगों को लॉग आउट करना है, फिर उसके बाद लॉगिन करना है, तब जाके आप दूसरा पेपर सेलेक्ट कर सकते हैं। ये भी यहाँ पे कहा गया है। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है, JSSC Jharkhand staff selection commission की ओर से ऐसा कहा गया है। तो जितने भी कैंडिडेट्स हैं जो कि वैज्ञानिक सहायक प्रतियोगिता परीक्षा लिखे हैं वो अब इसमें है, जैसे ही आप लोग करते हैं तो view the question paper and answer key from the first link with the click to the click to view the question paper and answer key. उसके बाद आप लोगों को जैसे ही खुल जाएगा तो उसमें फर्स्ट लिंक जहाँ पर मिलेगा वहाँ पर click to view the question paper and answer key दिखेगा, वहीं पर आप लोगों को क्लिक कर लेना है। जैसे आप लोग क्लिक करेंगे तो क्वेश्चन पेपर दिख जाएगा और साथ साथ answer key दिख जाएगा। उसके बाद में आप लोगों को क्या करना है, उसके बाद देखिए the enter your objection representation for question answer key in the boxes below in following manner. उसके बाद में वहाँ पे एक बॉक्स भी खुल जाएगा, उस बॉक्स में आप लोगों को क्वेश्चन पेपर में क्या करना है वो दिखना है यहाँ पे। तो जो है सबसे पहला एक बॉक्स है, जो बॉक्स खुलेगा उसमें क्वेश्चन नंबर आप लोगों को मार्क करना है, जिस क्वेश्चन को आप लोगों को करना है उसमें ऑब्जेक्शन करना है या Representation करना है, ये है। उसके बाद में आपका यहाँ पे दिख रहा है कि in the next box with the title candidates contest response choose the correct answer option A B C D as per your claim. If you think none of the option are correct select none of these. If you think the question is wrong then select the option wrong framing of question. तो यहाँ पे है कि जैसे अगला जो बॉक्स खुलेगा उसमें आप लोगों को जो है अपना रिस्पॉन्स डालना है, उसमें ऑप्शन नंबर जो भी ए बी सी डी वो आप लोग डालना है जो आप लोगों को करेक्ट लगता है। और फिर आप लोगों को लगता है कि ये जो है सारे के सारे ऑप्शन जो है वो सही हैं तो आप उसमें नन ऑफ these भी लगा सकते हैं। और फिर उसमें लगता है कि आप लोगों को क्वेश्चन गलत है तो आप यहाँ पे रॉन्ग फ्रेमिंग ऑफ क्वेश्चन, तो यहाँ पे क्वेश्चन गलत है ये भी आप लोग उस बॉक्स में लिख सकते हैं यहाँ पे। इसके बाद में है in the next box with the representation text with right details in support of your claim. उसका जो अगला बॉक्स रहेगा उसमें Representation टेक्स्ट डालना है, मतलब आप लोगों को लगता है कि ये आपका सही है तो आप उस चीज़ को यहाँ पे लिख सकते हैं और उसमें डिटेल्स भी पूरा भर सकते हैं। वो क्लेम करने के लिए आप उसको टेक्स्ट उस बॉक्स में भर सकते हैं। उसके बाद है हमारा नेक्स्ट में in the next box with the title supporting document upload PDF document if any and support of your claim. अगर उसमें भी आप लोगों को जो लगता है कि ये जो क्लेम कर रहे हैं आप जो टेक्स्ट लिखे हैं उसमें आपको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट भी डाल सकते हैं और उसको भी आप पीडीएफ डॉक्यूमेंट में बना करके नेक्स्ट बॉक्स में है उसको आप डाल सकते हैं। तो ये इस प्रकार से आप लोगों को सारी चीज़ों को एक एक करके कर लेना है। इसके बाद में आप यहाँ देख सकते हैं representation for multiple questions can be submitted in a single session by clicking save and continue button. यहाँ पे जो है एक बार में केवल एक ही होगा और उसको आप जितने बार आप लोग क्वेश्चन को सिलेक्ट कीजिएगा, जिस क्वेश्चन के लिए आप लोग अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए फिर save and next, save and continue कर करके आप लोगों को आगे जाना है। उसके बाद फिर जितने बार करना है आपको लॉग आउट करने के बाद फिर लॉग इन करने के बाद ही आप लोगों को ये सब सारी चीज़ें होगा। यहाँ पे इस प्रकार से कहा गया है। साथ ही साथ after saving each objection you can preview the same in the table below. उसके बाद जितना आप लोगों को करना रहेगा वो करने के बाद में आप उसको टेबल बिलो में जो नीचे में रहेगा उसमें सारे के सारी चीज़ों को देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर जितना भी है वो आप लोग देख सकते हैं इस प्रकार से। उसके बाद है after entry of objection click the submit finally button which ends the process. Remind remember that you can not enter any more objection representation after clicking this button. तो यहाँ पे इसके बाद में जो सारी चीज़ आप लोगों को हो जाने के बाद में सबमिट फाइनली कीजिएगा, जो कि एकदम लास्ट प्रोसेस है। उसके बाद में है रिमेंबर कि आपको ध्यान रखना है कि उसके बाद आप कोई भी Representation को और दोबारा से नहीं कर सकते हैं। You can not enter any more objection ये दिया गया। फाइनल सबमिट होने के बाद आपका कुछ नहीं हो सकता है। यहाँ पर दूसरा जो भी क्वेश्चन अगर डालना चाहेंगे तो वो भी नहीं होगा। इसलिए आप लोग ध्यानपूर्वक एक एक जो भी क्वेश्चन आप लोगों को करना है चैलेंज उसको भरते हुए फिल करते हुए जाना है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले किस प्रकार से करना है वो मैं आप लोगों को थोड़ा सा अच्छे तरीके से बता देता हूँ। तो यहाँ पे जैसे ही आप लोग ऐसे खोलेंगे इस लिंक में तो आप लोगों को कम से कम आपका चार बॉक्स इस प्रकार से खुल जाएगा। उसमें जो है पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, तो ये जो है पहला बॉक्स रहेगा उसमें क्वेश्चन नंबर जो है आप लोगों का वो भर लेना है। साथ साथ में आपका जो है ऑप्शन नंबर जो ए बी सी डी जो भी डालने का रहेगा वो डालेंगे। हो सकता है नन ऑफ दिस भी आएगा तो नन ऑफ दिस भी डाल सकते हैं, फिर क्वेश्चन गलत है वो भी डाल सकते हैं। तो ये जो दूसरा बॉक्स में आएगा। उसके बाद में तीसरा नंबर में जो है जो डिटेल्स है आपका जो आंसर है उसके बारे में आप डिटेल्स यहाँ पे इस बॉक्स में डाल सकते हैं पूरे अच्छे तरीके से। उसके बाद जो है यहाँ पे चौथा नंबर पे है पीडीएफ आप डाल सकते हैं, सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट में पीडीएफ डाल सकते हैं। तो इस प्रकार से ये आप लोगों को एक एक बॉक्स भरते जाएगा। फिर सेवन नेक्स्ट करते जाइएगा तो फिर आप लोगों को फिर नेक्स्ट बॉक्स खुलेगा, वहाँ पर भी फिर आप लोगों को इसी प्रकार से करना है। तो इस प्रकार से इसको सारी चीज़ों को कर लेना है आप लोगों को। तो यही बताया गया है कि प्रोसीड्योर फॉर Representation कि जितने भी कैंडिडेट्स हैं जो एग्जाम लिख चुके हैं और उनको लगता है कि चैलेंज करना चाहिए answer key में, तो वो इस प्रकार से कर सकते हैं और फिर सारा प्रोसेस को देख सकते हैं। तो जितने भी कैंडिडेट्स हैं हमारे वैज्ञानिक सहायक प्रतियोगिता परीक्षा जो लिखे थे वो अब इस प्रकार से कर सकते हैं। तो यही एक बहुत अच्छी नोटिस है, आप लोग इस प्रकार से सारी चीज़ों को कर सकते हैं।